गाइस तो अगर आप भी pubg jayse three D game को प्ले करते हो, bgmi लवर हो, free fire लवर हो, तो गाइस आपका भी फोन काफी ज्यादा हैंग या फिर लैग या फिर क्रैश करता होगा, या फिर आपके फोन के प्रोसेसर उतना अच्छा नहीं होगा, तगड़ा नहीं होगा, आपके फोन की जो स्टोरेज है काफी कम होगा, रैम कम होगा, रोम कम होगा। तो गाइस इन्हीं सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। गाइस आज के वीडियो में कुछ ऐसे जुगाड़ टेक्नोलॉजी आपको बताऊंगा जिसे आप फॉलो करते हैं अपने मोबाइल फोन में यूज करते हो, तो गाइस इन्हीं सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप खुद ब खुद सोल्व भी कर सकते हो। तो गाइस बस इस वीडियो के एंड तक आपको फॉलो करते रहना। तो सो गाइस मैं दीपक अग्रवाल एंड आप देख रहे हैं मेरे चैनल High Tech. तो फाइनली गाइस आज के वीडियो में स्टार्ट करते हैं।
गाइस तो यहाँ पर मैं फर्स्ट sitting आपको बताने जा रहा हूँ। सिंपली अपने फ़ोन की sitting को ओपन करना, नीचे स्क्रॉल करना एंड यहाँ पर दोस्तों डिस्प्ले जस्ट यहाँ पर टैप करके ओपन कर देना। यहाँ पर दोस्तों रिफ्रेश रेट जस्ट यहाँ पर टैप करके ओपन कर देना। हमारे फ़ोन में अभी 120 हर्ट्ज और 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। आपके फ़ोन में यहाँ पर 120 हर्ट्ज का हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। जो भी आपका रिफ्रेश रेट है उसे आपको इंक्रीज़ करके रखना है, नेक्स्ट लेवल पर रखना है, हायर लेवल पर रखना है। एंड अगर नेक्स्ट लेवल या फिर हायर लेवल पर रखते हो तो क्या इससे ये भी एडवांटेज आपको मिलता है कि आपके जो स्पीड है, आपके जो मोबाइल फ़ोन की मोशन है उसे बैलेंस करता है, जिससे कि आपके मोबाइल फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो जाता है एंड आपके गेमिंग स्किल में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव देखने को मिल जाता है। लेकिन गाइस इसका एक डिसएडवांटेज भी है एंड डिसएडवांटेज ये है बेसिकली कि आपके फ़ोन के बैटरी को काफ़ी ज़्यादा ड्रेन करता है। तो ऐसे में आपके ऊपर डिपेंड करता है आप इसे कैसे यूज कर सकते हो। एंड क्या यहाँ पर मैं सेकंड sitting बताने जा रहा हूँ। सेकंड sitting बताने से पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन को ऑन कर ले। डेवलपर ऑप्शन अगर आपको ऑन नहीं करने आता है तो इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ जिसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ से डायरेक्टली इस वीडियो को वॉच कर लेना। वॉच करने के बाद आप अपने मोबाइल फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन को ऑन करके एंड के एडिशनल सेटिंग पर टैप करके ओपन करने लेना, अपना डेवलपर ऑप्शन को नीचे मिल जाता है। डेवलपर ऑप्शन को सेटिंग को ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है एंड ये मेरा सेकंड सेटिंग है एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है जिसे आपको यूज करना चाहिए अगर आप गेमर हो तो। गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो ग्राफिक्स ड्राइवर प्रेफरेंस आपको मिल जाते हैं, यहाँ पर टैप करके ओपन कर देना। तो गाइस ये हमारे फ़ोन का जीपीयू होता है एंड गाइस जीपीयू का बेसिकली ये काम होता है कि आपको जो गेमिंग सॉफ्टवेयर है उसे इंप्रूव कराना, उसे आगे बढ़ाना, जो उसका एनिमेशन है स्पीड है उसको काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज करना। एज ए लाइक ये जीपीयू एक बेसिकली इंटरनल पार्ट होता है जो आपके लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में अलग से लगाया जाता है। तो क्या ये जीपीयू हमारे डिवाइस में दिया जाता है एंड जीपीयू का बेसिकली एक काम होता है आपके गेमिंग स्किल को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव बेस्ट क्वालिटी पर ले जाना। तो क्या यहाँ पर आपको सारे एप्लीकेशन मिल जाएंगे, जो भी एप्लीकेशन है यहाँ पर टैप करके ओपन कर लेना। यानी कि अगर आपके फ़ोन में जो भी गेमिंग एप्लीकेशन है उसे टैप करके ओपन कर लेना। तो क्या हमारे फ़ोन में भी कोई गेमिंग एप्लीकेशन नहीं, यहाँ पर लेट मान लेते हैं कि ये हमारा फ़ोटो है जो गेमिंग एप्लीकेशन है। तो क्या यहाँ पर टैप करके यहाँ पर ग्राफिक्स ड्राइवर प्रेफरेंस तो क्या यहाँ पर टैप कर देना। तो क्या ये ग्राफिक्स ड्राइवर प्रेफरेंस आपके एप्लीकेशन में enable हो जाते हैं। इसके बाद आप अपने मोबाइल फ़ोन में गेम प्ले करते हो तो आपके गेम एप्लीकेशन में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है, एनिमेशन काफ़ी ज़्यादा स्पीड हो जाता है एंड गाइस जो क्वालिटी मिलता है, जो वीडियो क्वालिटी मिलता है काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। तो गाइस जो जीपीयू होता है बेसिकली ये आपके मोबाइल फ़ोन में गेमिंग एप्लीकेशन को इम्प्रूव कराने के लिए होता है। एंड गाइस यहाँ पर डी एडवांटेज बेसिकली यहाँ पर बात करो तो गाइस ये डिफॉल्ट है, हर एक एप्लीकेशन आपको डिफॉल्ट आपको देखने को मिलता है। तो गाइस इसे आपको ग्राफिक्स सिस्टम ड्राइवर पर नहीं करना है। अगर आप यहाँ पर करते हो तो आपकी बैटरी काफ़ी जल्दी ड्रेन होता है। तो ऐसे में आपको हर एक एप्लीकेशन के लिए यूज नहीं करना, आप जो भी गेमिंग एप्लीकेशन है उसके लिए यहाँ पर इसे यूज कर सकते हो। सिंपली यहाँ पर मैं बैक आता हूँ एंड गाइस यहाँ पर मैं थर्ड सेटिंग बताने जा रहा हूँ। तो गाइस डेवलपर ऑप्शन नहीं है, आपको एक थर्ड सेटिंग मिल जाता है। बेसिकली आपको नीचे स्क्रॉल करना है एंड आपको यहाँ पर मिल जाता है force four X M S. तो यहाँ पर मेरा थर्ड सेटिंग देख सकते हो force four x M S. तो ये सेटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है। बेसिकली इसे आपको enable करके रखना चाहिए। अगर आप इसे enable करते हो तो ये ग्राफिक्स होता है, जो जीपीयू होता है उसे जो हम लोग पहले ही देख चुके हैं ग्राफिक्स ड्राइवर प्रोफेशन, तो गाइस उसे ये फोर्स करता है वर्क करने के लिए, जिससे कि आपके जीपीयू में काफ़ी इंप्रूवमेंट मिलता है एंड एनिमेशन स्किल काफ़ी ज़्यादा हाई या फिर स्पीड हो जाता है। तो गाइस ये फोर्स फोर एम एस आपको enable करके रखना चाहिए। तो गाइस ये मेरा थर्ड सेटिंग है एंड गाइस यहाँ पर मैं फोर्थ सेटिंग बताने जा रहा हूँ। तो सिंपली इसे में आपको डेवलपर ऑप्शन में नीचे स्क्रॉल करना है एंड आपको यहाँ पर मिल जाएगा बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, जस्ट यहाँ पर टैप किया। टैप करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं स्टैंडर्ड लिमिट। तो गाइस स्टैंडर्ड लिमिट का मतलब ये होता है कि जो भी एप्लीकेशन आपके बैकग्राउंड में रनिंग कर सकता है वो बिल्कुल रनिंग कर सकता है, वो उसके लिए कोई यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाया गया है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो no background process limit at a most of one two three इस तरह से दिया गया है। तो अगर आपके मोबाइल फोन का स्टोरेज कम है, रैम कम है, तो गाइस यहाँ पर बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट को यहाँ पर इंक्रीज कर सकते हो, अच्छा बना सकते हो। गाइस बेसिकली इसे ये बेनिफिट होने वाला है कि अगर आप यहाँ पर जितना कम करके रखते हो तो गाइस उतना ही सीपीयू को फ्री मिलता है। एंड जब भी सीपीयू को फ्री मिलता है तो गाइस आपके गेमिंग स्किल में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर बैकग्राउंड नो प्रोसेस भी कर सकते हो, ऑलमोस्ट वन कर सकते हो, टू कर सकते हो, थ्री कर सकते हो, जो भी आप मोबाइल फ़ोन के जो जो भी क्षमता आपके मोबाइल फ़ोन का जो भी क्षमता है उस पर यहाँ पर यूज कर सकते हो। तो गाइस यह मेरा फोर्थ सेटिंग है एंड गाइस फिफ्थ सेटिंग आपको बताने जा रहा हूँ।
एंड गाइस फिफ्थ सेटिंग ये है कि आप अपने मोबाइल फोन को जितना से जितना स्टोरेज को खाली कर सकते हो, रैम को खाली कर सकते हो, उतना खाली करके रखो। जो भी जंक फाइल है, जो भी अननोन फाइल है, जो भी अननोन जो एप्लीकेशन है जिसे आप यूज नहीं करते उसे आपको डिलीट करके रखना चाहिए। आपके फोन को जितना जितना स्पेस मिलेगा उतना ही आपका फोन रन करने में काफी ज़्यादा रन मिलेगा, काफी ज़्यादा उसको फ्री मिलेगा, स्मूथ रन करेगा, जिससे कि आपको गेमिंग एक्सपीरियंस काफी अच्छा देखने को मिलेगा। जो गेमिंग फील है, जो गेमिंग इंप्रूवमेंट है, काफी बेस्ट हो जाएगा। तो ऐसे में आप अपने मोबाइल फोन में इन्हीं सारे पांच सेटिंग को यूज करके आप अपने गेमिंग स्किल को काफी ज्यादा इंप्रूव कर सकते हो। एंड गाइस ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो नीचे कमेंट कर बता देना। चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर लें, जिससे कि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलता रहे। एंड वीडियो को लाइक शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंडों के साथ। सो आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।